अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, चैप्टर नंबर 15। आज टॉपिक है direction of induced EMF Lenz law, यानी लेंज़ लॉ की मदद से हमने induced e.m.f की डायरेक्शन फाइंड करनी है। डियर स्टूडेंट्स, मैं इसको, अ, जो लेंज़ लॉ ने डिफ़ाइन किया था उसको डिफ़ाइन करने के बाद इसी डेफिनेशन को आपको, अ, समझाने की कोशिश करता हूँ। The direction of an induced current in a circuit is always such that it opposes the cause that produces it. कि किसी भी, किसी भी कंडक्टर में जो इंड्यूस करंट है वो हमेशा अपने काज की अपोज करती है, जो उसको प्रोड्यूस कर रहा होता है उसकी अपोज करती है। ये दो चीज़ें हैं, दो डायग्राम हैं, इसको मैं समझाता हूँ आपको। लेट्स सी, हमारे पास एक सोलिनॉइड है, इसके साथ हमने गैल्वेनोमीटर एक लगाया। अब हमारे पास यहाँ पर एक मैग्नेट है, डायरेक्शन इसकी, इसके पोल्स हमने दिखा दिए। डियर स्टूडेंट्स, जैसे ही हम इस मैग्नेट को इसके पास लेके आते हैं तो आपके इल्म में है कि इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होना शुरू हो जाती है। और फैराडे लॉ ने ये बात, अ, साबित की है कि मैग्नेट, इलेक्ट्रोमैग्नेट इसकी मूवमेंट से किसी भी सॉलिनॉइड के अंदर करंट प्रोड्यूस होती है। अब यहाँ पर इसकी मूवमेंट से जब हम मैग्नेट को मूव करते हैं तो इसकी वजह से जो इसके अंदर प्रोड्यूस होती है करंट, उसे हम इंड्यूस करंट कहते हैं, और, आ, वो करंट प्रोड्यूस करने वाली चीज़ को हम induced e.m.f कहते हैं। अब हमारे पास जो रूल है वो ये कह रहा है the direction of an induced current in a circuit is always opposes. Dear students, जैसे ही हम इसको इसके करीब लेके आते हैं, इस सॉलिनाइड के करीब आता है, तो सॉलिनाइड के अंदर मैग्नेट की वजह से यहाँ पर एक इलेक्ट्रोमैग्नेट प्रोड्यूस हो जाता है।
इलेक्ट्रोमैग्नेट बुनियादी तौर पर एक टेम्परेरी मैग्नेट होता है जो कि उस वक्त तक प्रोड्यूस होता है जब तक सोलिनाइड के अंदर करंट प्रोड्यूस होती है। और जैसे ही मैग्नेट इसके करीब आता है, इसके अंदर एक मैग्नेट प्रोड्यूस होता है। जो जैसे ही मैग्नेट प्रोड्यूस होता है तो इसके पोल्स बन जाते हैं। उसको हम, इन पोल्स को हम राइट हैंड ग्रिप रूल्स, ये इस तरीके से राइट हैंड ग्रिप रूल, अब थंब आपको पता है, थंब की सूरत में ये नॉर्थ पोल बन जाता है और ये हमारे पास साउथ पोल बन जाता है। डियर स्टूडेंट्स, ये दोनों नॉर्थ पोल एक दूसरे को रिपेल करते हैं। यही चीज़ जो हमने पढ़ी है, the direction of an induced current in a circuit is always such that opposes the cause. अब यहाँ पर करंट प्रोड्यूस करने वाला ये मैग्नेट है। अब यहाँ पर जैसे ही पोल बने हैं तो इस पोल की क्रिएशन की वजह से ये जो एक दूसरे को रिपेल करते हैं, तो यहाँ पर जो करंट की डायरेक्शन है वो एंटी क्लॉकवाइज है। यहाँ पर इसकी डायरेक्शन क्या है, एंटी क्लॉकवाइज है। आप यहाँ पर देख रहे हैं तीर का रुख इस तरीके से, लेकिन इस रिपल्शन की वजह से ये हम दूसरी एक और डायग्राम बनाते हैं नीचे। अब ये मैग्नेट दूर चला गया, रिपल्शन की वजह से ये दूर हो गया। जैसे जैसे ये मैग्नेट इससे दूर होता जाता है वैसे वैसे इसके अंदर जो पोल्स की तब्दीली आनी शुरू हो जाती है। जो induced है, जो हमने उस दिन भी पढ़ा था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, तो इंडक्शन जो तब्दीली की वजह से यहाँ पर पोल तब्दील होना शुरू हो जाते हैं। ये हमारे पास अगर पहले ये नॉर्थ पोल था तो ये साउथ पोल बन जाता है और यहाँ पर नॉर्थ पोल आ जाता है। अब जैसे जब हम इसको इस साइड पे मूव करते हैं, अब नॉर्थ और साउथ पोल एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं तो ये इसके करीब आना शुरू हो जाता है। जैसे जैसे ये करीब आता है वैसे वैसे जब ये इसके दूर जा रहा होता है तो इसकी ज़ाहिर है डायरेक्शन ये चेंज हो जाती है, ये साउथ बन जाता है, तो इसकी करंट जो है वो क्लॉकवाइज हो जाती है। यहाँ पर ये एंटी क्लॉकवाइज है और यहाँ पर ये क्लॉकवाइज है। इस क्लॉकवाइज मूवमेंट की वजह से जब ये इसके करीब आता है तो इसके अंदर जो करंट प्रोड्यूस होती है वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होती है। और अजीज़ तलबा, जैसे ही ये इसके करीब आता है तो ये दोबारा नॉर्थ पोल में तब्दील हो जाता है और ये साउथ पोल में हो जाता है, फिर ये रिपल्शन शुरू हो जाती है। इस तरीके से हम अपने Lenz's law को डिफाइन करते हैं। The direction of induced current is always in a circuit is always such that is opposes the causes it produces. यानी कभी ये इस साइड पे आता है तो इसको अपोज करता है और जैसे ही ये उसको रिपल करना शुरू कर देता है तो फिर इसके अंदर नॉर्थ और साउथ पोल में अट्रैक्शन प्रोड्यूस होती है। डियर स्टूडेंट्स, आपने इसको इंड्यूस पहले ये याद करना है, उसके बाद आपने इसकी डेफिनेशंस करनी है, फिर ये सारी की सारी एक्टिविटी आपने लर्न करनी है। उम्मीद है आपको Lenz's law अच्छे से समझ आ गया होगा। इसको आपने कॉपी पे लिखना भी है, इसके लिए ये दोनों डायग्राम्स बड़ी ज़रूरी हैं। अस्सलाम वालेकुम।